हेलो फ्रेंड्स मैं अभिशेक आपके सामने उपस दित हूँ अपनी सीरीज कंसेप्च्छल टॉपिक्स लेकर ये मेरी सीरीज का दूसरा वीडियो है मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा इक्सप्रेशन, इक्वेशन, आइडेंटिटी एंड फॉर्मुला वट इस दा बेसिक डिफरेंस बेट्विन ओल इस फोर इन चारों में हमारे पास एक यूज होता है उसको बोलते हैं वैरियेबल दूसरा पॉंस्टेंट और कुछ अर्थमेटिक ओपरेशन जैसे प्लस करना माइनस करना, डिविजन करना, मल्टिप्लाई करना वो चारों तो हमको पता ही है आप वैरियेबल समझ लेते हैं वैरियेबल आप इसको उल्टा पढ़िए एबल तू वैरी जो अपनी वैल्यू बदल सके माल लीजिए दो छोटे बच्चे हैं राम और श्याम उन्होंने मि वैल्यू टेन रूपेज, योग्इ के माल चुंद एसक लोट स का सम्म में $50 है यह पनी वैल्यू बदल रहे हैं यह पनी वैल्यू बदल रहे हैं तो वैरियेबल पीर हो कहले आगली मों हमारे पास constant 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 हमारे पास दो तरह के होते है एक होता है हमारे पास permanent constant permanent और एक होता है हमारे पास temporary temporary constant permanent constant अगर मैंने कहा कि मेरे पास two pens है तो surely मेरे पास two ही रहेंगे अभी भी कल भी परसो भी जब तक का मैं कोई नया pen नहीं लाता हूँ या कोई damage नहीं होता है तो value fix है, यह permanent constant है लेकिन अगर एक छोटे बच्चे को 2 rupees pocket allowance मिलता है per day, तो उसकी पास 2 days में हो जाएंगे 2 into 2, 4 rupees 3 days में 3 into 2, 6 rupees और 5 days में 2 fives are 10 rupees बेशक उसके पास आने वाली value fix है लेकिन it is dependent on number of days value fix होते हुए भी, constant होते हुए भी बदल रही है, इसलिए इसका नाम है temporary constant तो constant दो तरह के होते हैं, permanent constant and temporary constant अब बात आती है expression की expression क्या होता है expression जो हमने पढ़ा है आज तक expression की हम लोग value find करते हैं, expression होता है variables and constants को आपस में combine करना using arithmetic operations arithmetic operations के साथ variables and constants को bound करना किस तरीके से आप bound कर सकते हैं माली जी मैं दो variables की बात कर रहा हूँ आपने लिखा 2 multiply x plus 3 multiply y यह आपका expression बन गया है आपने second expression लिखा 2 को divide कर दिया x से plus 7 को multiply कर दिया y से यह 2 variables में है और एक concept होता है power जिसकी power 1 है हम उसको बोलते हैं linear expression माली जी एक example पर ओर लेते हैं 7 x की power 2 minus 8 multiply यह बीचे उने minus कर दिया minus 8 x plus 9 y 2 variables highest power 2 तो यह हमारा expression है degree 2 का variables 2 यहाँ आपने divide किया था यहाँ multiply किया था देखिए दोनों को multiply 8 और x को फिर minus तो arithmetic operations का यूज करते वे जब variables और constants को combine करके लिखा जाता है तो हम उसको कहते हैं expression अब बात आती है इसके बाद equation की equation जब कोई भी expression bound कर दिया जाए bound restrict कर दिया जाए restrict का आप कैसे करेंगे आप कहेंगे माल लीजिए मैं इसी वाले expression को ले लेता हूँ जो कि मेरे पास है 2x प्लस 3y तो 2x प्लस 3y को मैंने bound कर दिया मैंने लिखा 2x प्लस 3y is equal to 7 मैंने equal to लिया bound करने के लिए हमारे पास 2x प्लस 3y less than equal to 7 भी हो सकता था ये bound करने का सबसे last वाला तरीका होगा हमारे पास जो कि हम plus 1 में deal करते हैं फिलहाल मैं अप्टू 10th की ही बात कर रहा हूँ और इसको last ने discuss कर लोगा 2x प्लस 3y is equal to 7 आपने bound किया equality के साथ तो ये हमारा कहलाता है equation जब भी कभी restriction लग जाए आप इसको equate कर सकते हैं 2x प्लस 3y is equal to 0 आप किसी भी variable के combination को x को y को constants को जब अपने combine कर लिया उन सभी के combination को अगर आपने equate कर दिया bound कर दिया restrict कर दिया किसी भी constant के then that is called an equation अगर ये less than equal to का sign आजाता है तो हम plus 1 में पढ़ते हैं इसको हम बोलते हैं in equation ये बिल्कुल last topic होगा आप लोगों के लिए अगर आप लिखते हैं 2x1 x1 मतलब degree 1 plus 3y y गी power 1 is equal to 9 जहां भी कहीं आपको equal to का sign दिखता है तो आप समझ जाएंगे कि ये equation है expression equal to a constant equation अगर variable होता है variable को side shift कर देते सब को solve कर लेते finally फिर वो equal to 0 आया था तब भी वो equation है अभी equal to का sign आगे identity और formula में भी आना है मैं आपको वो अलग से explain करने वाला हूँ वीडियो पूई जरूर देखिएगा सब भी कुछ डिडियल ने मताने के लिए कुछ चीजों का हलका सा repetition भी हो जाता है पर वीडियो पूरी देखिए ताकि आपको समझ में आए कि मैं क्या कहना चाहरा हूँ second 2x square plus 7x plus 8 is equal to 0 highest power degree 2 variable सिर्फ x है तो हम इसको बोलेंगे it is quadratic degree 2 वाला quadratic in single variable but it is equation तो यह होगा हमारा quadratic equation quadratic equation की finally जो मैंने आपको पहचान बोली है equal to होना चाहिए किसी के equate होना चाहिए it is bound it is bound to be equal to 0 यह बन गई है हमारी equation इसके बाद हमारे पास एक word आता है identity identity हम लोगों ने अपनी lower class में पढ़ा हुआ है a plus b का whole square is equal to a square plus b square plus 2ab यह इसके bound नहीं है यह इसके equal है अगर आप कभी भी a की value रखते हैं मान लीजिए 2 b की value रखते हैं 3 तो आपके पास lhs आ जाता है 2 plus 3 5 का square जो की equal होगा 25 फिर आप rhs चेक करते हैं rhs में आप क्या लिखेंगे 2 का square 2 इन्टो 2 इन्टो 3 2 का square 4 3 का square 9 2 तो जा 4 3 जा 12 12 और 4 16 प्लस 9 25 आप देखते हैं दोनों साइड एक्वल आ गई है यह कहलाती है अमारी identity identity is that which holds good holds good for all values पर ये up to 10 तो चल जाता है पर 10th क्लास में भी हमारे पास एक मैंने जो आपके सामने लिखी है इसका नाम है algebraic identity जो मैंने आपको समझाया है ये है मेरे पास algebraic identity पर जैसे ही मैं आपके सामने और बड़ी identities रखूंगा तो ये line अपने आप में अधूरी साबित होती है यहां कुछ और भी आएगा वो क्या आएगा देखते हैं अभी algebraic identities में एक identity और a-b का square is equal to a square plus b square minus 2ab अगर आप यहां पर a की value लेते हैं 3 मैं बहुँ छोटी सी small-small values ले रहा हूँ क्योंकि basically मैं concept पर work कर रहा हूँ ना की calculations पर b is equal to मालीज आपने ले लिए 2 तो आपको a-b का square is equal to 3 minus 2 3 minus 2 का square that is 1 square 1 मिलता है अब आप values फीड करेंगे 3 का square plus 2 का square minus 2ab 2 into 3 into 2 3 square 9 2 square 4 minus 2 2 is 4 3 is 12 9 4 13 13 minus 12 equal to 1 दोनों value सेम आई हैं तो आप देखते हैं कि जो LHS दे रही हमको value वही RHS भी दे रही है इसी को हम बोलते है identities आप जो मर्जी value फीड करिए answer आएगा अभी उस जो मर्जी पर ही मैं work कर रहा हूँ मैंने आपको जो मर्जी ही सिखाना है जो मर्जी नहीं होता है actual में इसको कुछ कहा जाता है sin square theta plus cos square theta is equal to 1 ये trigonometry में identity आती है इसी लिए इसको trigonometric identity कहा जाता है मैंने दो identity आपके सामने लिखी actually होता क्या है sin theta sin theta होता है हमारा perpendicular over hypotenuse और cos theta होता है हमारा base over hypotenuse और ये दोनों values पर define होते है sin theta और cos theta हर value पर find किये जा सकते है लेकिन actually 10 theta को problem आती है 10 theta 10 90 पर define नहीं है आप देखते हैं 10 actually 10 90 is not defined तो अगर आप इस identity में theta ये जगा 90 फीड करें तो खुद जो not defined है LHS वो equal to किसी के भी कैसे आएगा खला तो ये खुद define नहीं है कौन identity लेकिन identity dependent है 10 theta पर और 10 theta भी define नहीं है तो फिर ये identity कैसे होई तो अब पुरानी बात में मैं कुछ add करता हूँ identity identity क्या होती है identity which holds good फॉर फॉर ओल की सिंबल होता है फॉर ओल का मैं लिख भी देता हूँ यहां पर इसको ब्रैकेट में कर देते हैं फॉर ओल वैल्यूज लाइंग इन इस डोमें अब यह डोमें बड़ा टिपिकल सा कंसेप्ट है plus one में तो यह easy लगता है लेकिन up to 10 आप इसकी बात ही नहीं कर सकते हैं तो मैं simple सी एक बात कहता हूँ अगर मान लीजिए मैं mathematics का teacher हूँ और आप मुझे math का question पूछते हैं तो मैं को अगर वो question नहीं आता तो मैं कहूँगा मुझे नहीं आता लेकिन अगर आप SS का question मुझे से पूछते हैं तो मैं कहूँगा बेटा ही मैंने पढ़ा नहीं है मेरे level नहीं मैंने यह concept नहीं पढ़ा है मुझे नहीं आना और वो मैंने नहीं पढ़ा दोन बातों में फर्क है एक बढ़िया example और देता हूँ माल लीजिए आपके पास CPU है CPU में आपने disk insert करी disk read होगी read करके computer के monitor पे जो भी कुछ होगा वो लिखा हुआ आएगा आप उसको read करेंगे पर अगर आप वहाँ पे cards की disk डाल दे जो readable नहीं है तो computer क्या कहेगा error, computer यह नहीं कहेगा कि मुझे नहीं आता computer कहेगा मेरे लिए यह readable नहीं है मेरे domain में नहीं है मैं इसको पढ़ नहीं सकता मैं इस पर कुछ value नहीं दे सकता computer में खराबी नहीं है खराबी है, disk रहे तो वैसे ही 90 90 का 10 value नहीं दे पाता तो यह identity कहाँ पर होगी यह identity वहाँ पर होगी जहां पर यह constituent parts जिनसे identity बन नहीं है वो तो define हो, इसलिए कहा जाता है identity is that which holds good for all values lying in its domain जो इसके domain में हो जिन पर यह define हो सके अपनी value कह सके, बता सके formula formula basically एक ready made tool होता है, पहल से बना हुआ होता है जो हमको values देता है मान लीजिए, अगर आपको कहना है कि मुझको rectangle का perimeter बताईए length L है, दोनो breadth B है, तो rectangle rectangle का perimeter हम लोगों को पता होता है कि derive किया जाता है, perimeter means boundary, 1B, 2B 1L, 2L, then it should be twice of L plus twice of B, twice common लेकर L plus B अब आप देखिए, ये तो words में लिखा हुआ है ये चीज की equal कैसे हो सकती है ये हमको required है और उसके लिए जो system बना हुआ है वो system ये बना हुआ है, ready made system बेशक वो ready made system कहीं से derived है बेशक, लेकिन ready made system है आप यहाँ पर L की value फीड दरेंगे मान लीजिए L होती पर 10 breadth होती मान लीजिए 5 तो आप 10 और 5 फीड दरेंगे आपको perimeter मिल जाएगा in similar manner मान लीजिए आप से कोई कहता है area of circle ये भी derived है मैं later stage पर इन सब पर बात करूँगा area of circle हमारे पास एक circle है उसकी radius r है आप से कहा जाता है आप इसका perimeter find करिए जो चीड required है देखिए ये equation नहीं हो सकती क्योंकि equated होने के लिए पहले set variable होने चाहिए थे constant होने चाहिए थे arithmetic operation होना चाहिए था value के equated ये तो value के equated नहीं है equation नहीं है expression constant variable होते थे direct value find करते थे नहीं वो भी नहीं है identity LHS, RHS नहीं है identity नहीं है तो basically formula है आप perimeter find करना है माल लीजिए radius आप रखते है 2 तो perimeter का formula होता है 2 pi r जिसकी लिए circumference कहते है आप value रख दी रहे 2 pi into 2 is equal to 4 pi units आप कहते है मुझे area चाहिए circle का हमारे पास circle का area होता है pi r square pi आप r की जगा रखिए 2 2 का square 4 pi square units यह होता है हमारा area formula ready made values देता है हमको उम्मीद करता हूँ आपको सब को समझ में आया होगा Thank you